दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, ऐसी पवित्र औरत बदल देती है पति का भाग्य। जी हां दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे वे कौन सी स्त्रियां हैं जिनसे आपकी शादी हो जाए तो आपका भाग्य भी बदल सकता है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको वीडियो अंत तक देखना है और अच्छी तरह से समझना है, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए आज का इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सभी लोगों ने तो यह सुना ही होगा कि एक स्त्री किसी भी व्यक्ति का भाग्य बदल सकती है और किसी को भी बर्बाद कर सकती है। दोस्तों, नारी जाति में वह शक्ति होती है जो घर को स्वर्ग बना देती है। अगर स्त्री चाहे तो किसी भी घर का नाश भी कर सकती है और किसी भी घर को संवार भी सकती है। दोस्तों, तभी तो शास्त्रों में स्त्रियों के बारे में बहुत सी बातों का उल्लेख मिलता है। अगर किसी व्यक्ति की पत्नी अच्छे स्वभाव वाली है तो उसका जीवन ठीक प्रकार से व्यतीत होता है, परंतु किसी व्यक्ति की पत्नी का स्वभाव ठीक नहीं है तो उस व्यक्ति का जीवन हमेशा दुखों में ही व्यतीत होता है। दोस्तों, शास्त्रों में स्त्रियों के ऐसे बहुत से लक्षणों के बारे में जानकारी मिलती है, जिससे आप इस बात का अनुमान लगा सकते हैं कि आपकी पत्नी में कौन-कौन से लक्षण मौजूद हैं और आपकी पत्नी आपके लिए कैसी साबित होगी। दोस्तों, अगर हम शास्त्रों में स्त्रियों के बारे में जानकारी हासिल करें तो इनमें स्त्रियों से संबंधित बहुत से लक्षणों की व्याख्या की गई है। इनसे हमें स्त्रियों के बारे में विस्तृत जानकारी मिलती है। दोस्तों, शास्त्रों के मुताबिक आज हम आपको ऐसे कुछ लक्षणों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। अगर यह लक्षण आपकी पत्नी में मौजूद हैं तो वह आपके लिए एक सच्ची हमसफर साबित होगी। अगर आप इस लक्षण वाली स्त्री से विवाह करते हैं तो आपके लिए बहुत ही सौभाग्यशाली साबित होगी। दोस्तों, आप इन लक्षणों को जानने के बाद अगर इस लक्षण की कोई स्त्री आपको मिलती है तो आप बिना सोचे समझे उससे विवाह के लिए राजी हो जाएं। तो दोस्तों, कौन सी वो स्त्रियां हैं जो अपने पति के लिए भाग्यशाली साबित होती हैं, आइए जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, शास्त्रों में इस बात का उल्लेख मिलता है, भले ही स्त्री कामकाजी ना हो, परंतु उस स्त्री को सामाजिक हालतों और दुनियादारी का ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर कोई स्त्री ऐसे लक्षणों वाली है तो वह अपने परिवार का ठीक प्रकार से ध्यान रखेगी और वह जागरूकता भी ला सकती है।
दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अगर कोई व्यक्ति किसी स्त्री से विवाह करता है तो उस स्त्री में गुण होना बहुत ही जरूरी है। विवाह करते समय व्यक्ति हर चीज पर गौर करता है, इसलिए स्त्री का बर्ताव बहुत ही मायने रखता है। दोस्तों, जो स्त्री दूसरों का सम्मान करती है वह अपने परिवार के लिए और अपने पति के लिए बहुत ही अच्छी साबित होती है। दोस्तों, जो स्त्री धार्मिक होती है, जो संस्कृति और परंपराओं का पालन करती है, ऐसी स्त्रियों को परिवार के लिए शुभ माना गया है। ऐसी स्त्री अपने पति के लिए सौभाग्य का मार्ग खोलती है। दोस्तों, जो स्त्री सामाजिक जिम्मेदारियों को निभाने वाली होती हैं या बहुत ही उत्तम मानी गई हैं। दोस्तों, जो स्त्री अपने पति को हमेशा सही सलाह देती है और अपने परिवार का ठीक प्रकार से ध्यान रखती है, ऐसी स्त्री घर के लिए सौभाग्यशाली मानी जाती है। दोस्तों, जो स्त्री हमेशा बचत करने की सोचती है और परिवार को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने में सहयोग करती है, ऐसी स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। जिस स्त्री की आवाज मधुर हो और जो स्त्री अपने पति के लिए पूरी तरह से समर्पित हो, ऐसी स्त्री सौभाग्यशाली मानी गई है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस जानकारी को दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक आदि पर दिल खोल कर शेयर कीजिए, क्योंकि जितने लोगों तक ये जानकारी पहुंचेगी उतने ही लोगों को लाभ होगा। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।